Hello friends, welcome to the point solution. देखिए dfccil की जो नई recruitment आई है उसमें हम लोग previous year question paper solve कर रहे थे, क्योंकि आपका इस बार सीबीटी फर्स्ट और सीबीटी सेकंड होना है, जिसमें से सीबीटी फर्स्ट जो है वो आपका टोटल प्योर non-technical पूछने वाला है। इस वजह से हम लोग पहले non-technical वाले पोर्शन को कवर कर रहे थे। तो अब की बार मैंने 2016 का पेपर उठाया है, जिसमें हम देखेंगे general awareness और reasoning के क्वेश्चंस कैसे पूछे गए थे, किस लेवल के पूछे गए थे, और ये executive operations and business development के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो हैं। तो ये तो सबके लिए कॉमन है, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट का हो, जनरल जो मतलब यहाँ पे आपका non-technical questions है। तो इससे पहले भी मैंने 2018 का पेपर कराया था, जिसमें reasoning और general awareness के जो क्वेश्चंस थे वो हमने देखा था, ठीक है। तो चलिए फिर देख लेते हैं कि 2016 में कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे और डायरेक्टली मूव करते हैं हम लोग क्वेश्चंस की तरफ। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है आपके सामने reasoning से है। 10 क्वेश्चन टोटल reasoning के पूछे गए थे। इसके बाद हम लोग general awareness और करंट अफेयर के जो भी क्वेश्चन होंगे देखेंगे। श्रीमान सी उत्तर के सम्मुख बाएँ छोर से नौवीं कुर्सी पर बैठे हैं और दाएँ छोर से सत्रहवें पर हैं, तो एक पंक्ति में कुल कितनी कुर्सियां हैं? तो देखिए काफ़ी इजी क्वेश्चन, अगेन जैसा कि मैंने इससे पहले पेपर कराया था उसमें भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो आप मान सकते हो कि reasoning में ये क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, हो सकता है इसका लेवल थोड़ा सा और बढ़ जाए। तो यहाँ पे आ, सिंपली बोल रहा है कि श्रीमान सी उत्तर के सम्मुख बाएं छोर से नौवीं कुर्सी पर बैठे हैं, तो अगर ये लेफ्ट है और ये राइट है, राइट, और उत्तर के सम्मुख तो ये नॉर्थ और ये साउथ, मैं तो ऐसे ही मान के चलता हूँ east west north south, right. अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर मैं बात करूँ कि सी जो है आ, उत्तर के सम्मुख उत्तर की तरफ मुँह करके बाएं छोर से नौवीं कुर्सी पर बैठे हैं, तो लेफ्ट साइड से नौवीं कुर्सी let us suppose कि यहाँ पे है और दाएं छोर से सत्रहवें पर हैं, और इधर से अगर बात करें तो ये सत्रहवें पर हैं, ठीक है, इधर से नौवें पर हैं और इधर से सत्रहवें पर हैं। तो एक पंक्ति में कुल कितनी कुर्सियां हैं? तो काफ़ी इजी क्वेश्चन हो गया यहाँ पे। अगर ये टोटल सत्रह हैं, ठीक है, मतलब इसको लेकर के जहाँ पे ये बैठे हैं भाई साहब नौवें स्थान पर लेफ्ट साइड से, तो अब जो बचे खुचे इधर हैं वो कितने होंगे? आठ ही तो बचे, क्योंकि ये तो नौवें पे खुद है और इधर से ये टोटल सत्रहवें पर है। तो अगर ये इस साइड से नौवें पर हैं तो जितने इसके पीछे बचे वो कितनी कुर्सियाँ बची? आठ ही कुर्सियाँ, तभी तो ये नौवें पर हैं। और सत्रहवें स्थान पे इसका मतलब कि सत्रह टोटल इधर कुर्सियाँ लगी हैं, तो सत्रह ये आठ ये टोटल पच्चीस कुर्सियाँ हो गई। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन ये हो गया हमारा। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया। ऐसा ही क्वेश्चन इससे पहले भी पूछा गया था। अब जो सेकंड क्वेश्चन है, स्वरूप निर्धारित कीजिए और लुप्त संख्या भरिए। तो सिंपल सी बात है कि हमको इनको फॉलो करते हुए जाना है, उसको फिलअप करना है। तो देख लेते हैं क्या फिलअप हो सकता है। यहाँ पे थ्री है, एट है, एटीन है, थर्टी एट है, उसके बाद डैश वन फिफ्टी एट। तो इसको देख करके हमको क्या पता चल रहा है कि इनके बीच में गैप काफ़ी कम है, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं गैप बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पे तीन से आठ हुआ है, इसका मतलब कि पाँच का गैप है टोटल। आठ से अट्ठारह हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे आपका दस का गैप है, और यहाँ पे अट्ठारह से अड़तीस बीस का गैप है, और उसके बाद यहाँ पे आपको नहीं पता और ये आपको नहीं पता है। तो आप देख सकते हो कि ये पाँच का दूना दस, और उसके बाद दस का दुगना बीस, बीस का दुगना हो सकता है यहाँ पे चालीस हो और चालीस का दुगना यहाँ पे अस्सी हो। तो चालीस अगर हम लोग गैप देते हैं तो चालीस से सत्तर आठ अठहत्तर आ जाता है और अठहत्तर में अगर आप अस्सी जोड़ोगे तो आठ और सात आठ पंद्रह एक सौ अट्ठावन हो जाता है। तो अठहत्तर यहाँ पे फिलअप होगा। काफ़ी ईजी था ये तो, एक ही बार में बन गया। ऐसे क्वेश्चन क्या होते हैं कि कभी-कभी नहीं बनते हैं तो उनको काफ़ी सारे पैटर्न होते हैं, ये प्रैक्टिस से आएगा, ठीक है। इसमें कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आपको बस क्या करना है वहाँ पे कि एक दो अटैम्प्ट जल्दी से देना है। अगर नहीं आया तो आपको वहाँ से आगे बढ़ जाना है, उसको बाद में भले ही देख लीजिए, लेकिन टाइम वेस्ट नहीं करना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन जो है, ए और बी एक निश्चित स्थान से चलना शुरू करते हैं। ए उत्तर की ओर चलता है और तीन किमी चलने के बाद अपनी दाईं ओर मुड़ता है। तो देखिए जैसे ही क्वेश्चन को आपने देखा कि ये डायरेक्शन वाला अगर क्वेश्चन है तो पहले ही आप यहाँ पे अपना एक आ, हमेशा से मान लो कि मैं ऐसे ही मानूंगा। इसमें भी गलत नहीं मानना है क्योंकि ईस्ट के बाद यहाँ पे वेस्ट होगा और नॉर्थ ऑब्वियसली इधर आएगा और साउथ इधर आएगा। आपको एक मैप की जानकारी यहाँ पे मतलब अपना फिक्स कर लेना है कि ईस्ट वेस्ट में ऐसे ही मान के चलूँगा, ठीक है। कोई कोई क्या करता है, ईस्ट इधर मानता है, वेस्ट इधर, नॉर्थ को इधर, साउथ को इधर, जैसे भी मतलब, बट अपना एक मान लीजिए और उसको परफेक्ट कर लीजिए कि आपको वही मान के चलना है बार बार। तो जैसे ही डायरेक्शन वाला क्वेश्चन देखे, आपको अब आगे पढ़ना नहीं है, डायरेक्ट शुरू कर देना है यहाँ से कि ए उत्तर की ओर चलता है और तीन किमी चलने के बाद अपनी दाईं ओर मुड़ता है। तो ए उत्तर की ओर मतलब नॉर्थ की ओर चल रहा है तीन किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद ये क्या कर रहा है, चलने के बाद अपनी दाईं ओर मुड़ता है, तो उसका दायां किधर होगा, इधर साइड होगा, ठीक है। तो इधर साइड मुड़ जाता है और चार किलोमीटर चलता है, ठीक है, चार किलोमीटर यहाँ पे चल लिया। उसके बाद कह रहा है बी पश्चिम की ओर चलता है, तो ए और बी एक निश्चित स्थान से चलते हैं, तो मतलब यहीं से चल रहा है ए भी और बी भी। तो अब ये बी जो है वो पश्चिम की ओर पाँच किलोमीटर चला है, तो वेस्ट इधर है, पाँच किलोमीटर इसको चला दीजिए। उसके बाद ये कह रहा है वह फिर अपनी दाईं ओर मुड़ता है, तो दाईं ओर मुड़ गया यहाँ पे तीन किलोमीटर। उसके बाद कह रहा है अब ए और बी एक दूसरे से कितने दूर हैं, तो क्वेश्चन पढ़ने से बेटर है कि आप यहाँ पे स्टार्ट कर दो, क्योंकि पता चल चुका है आपको कि ये डायरेक्शन वाला है। तो अब ए और बी के बीच कितनी दूरी है यहाँ पे, तो ए तो यहाँ पे पहुँच चुका है, बी यहाँ पे है, तो ये चार किलोमीटर और ये पाँच किलोमीटर यहाँ से टोटल नाइन किलोमीटर। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। तो ये तो पिछला पेपर जो था मतलब 2018 का, उससे थोड़ा ईजी लग रहा है। यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन जो है, संख्याओं के समान समुच्चय को पहचानिए। तो यहाँ पे चौंसठ, इक्यासी और एक सौ चौवालीस है, और इनको हमको क्या करना है कि जैसे ये पैटर्न है वैसा ही फोर चारों ऑप्शंस में से हमको देखना है कि क्या कौन इसको फॉलो कर रहा है, राइट, लगभग ऐसा ही है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो चौंसठ, इक्यासी और एक सौ चौवालीस सिंपली हमको स्क्वायर दिख जा रहे हैं किसी ना किसी के। तो जैसे चौंसठ है एट का स्क्वायर और इक्यासी जो है नाइन का स्क्वायर है और चौवालीस जो है वो बारह का स्क्वायर है। तो अब हमको यहाँ पे भी देखना है कुछ स्क्वायर टाइप से ही बनेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो पहला ऑप्शन है चार सौ चौंसठ, ये किसी का स्क्वायर है ही नहीं, और यहाँ पे सिक्सटी एट भी किसी का स्क्वायर नहीं है, और फोर्टीन, थर्टी फोर ये सब भी किसी का स्क्वायर नहीं है। तो ऑप्शंस तो वैसे ही छटते चले जा रहे हैं। और तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि जो टू फिफ्टी सिक्स है ये आपका सिक्सटीन का स्क्वायर है, उसके बाद यहाँ पे आपका तीन सौ चौबीस है जो कि आपका अट्ठारह का स्क्वायर है, राइट, अट्ठारह का स्क्वायर है। उसके बाद आपका यहाँ पे उन्नीस का स्क्वायर है तीन सौ इकसठ।
तो ये इसको एकदम फॉलो तो नहीं कर रहा है, बट ये है कि ये सारे के सारे क्या है, स्क्वायर्स हैं, जैसे आठ नौ बारह सोलह अठारह उन्नीस, ठीक है। तो बाकी कोई स्क्वायर इसमें से नहीं है, तो इस वजह से जो हमारा सेकंड ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा यहाँ पे, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे, पांचवा क्वेश्चन कि यदि गन को H V O, G U N को एच वी ओ के रूप में कूटबद्ध किया जाता है तो आई बी यू किसका कूट है। देखिए ये क्वेश्चन आपको काफ़ी टाइम ले लेता है अगर आपने इसको सही से नहीं पढ़ा तो। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे लिखा है यदि गन, यहाँ पे जी यू और एन है, ठीक है, इसको एच वी और ओ लिखा जा रहा है, ठीक है, तो बोल रहा है कि आई बी यू को, आई बी यू किसका कूटबद्ध है। ऐसा नहीं बोल रहा है कि आई बी यू को कैसे कूट किया जाए, ये बोल रहा है आई बी यू जो है वो किसका कूट है, मतलब जैसे H V O G U N का कूट है तो एच वी ओ को आपने नीचे रखा है, तो वैसे ही आई बी यू किसका कूट है तो आई बी यू को आपको नीचे रखना है, ठीक है। आप क्या गलती करोगे कि जैसे जी यहाँ पे है सेवन हो गया, यहाँ पे ट्वेंटी वन हो गया यू का और एन का चौदह, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, एकदम जुबानी होना चाहिए। और यहाँ पे आठ हो गया, वी का बाईस हो गया और ओ का पंद्रह हो गया। तो यहाँ से आप देख रहे हो सात एक आठ, इक्कीस एक बाईस, चौदह एक पंद्रह, एक पैटर्न बन रहा है प्लस वन प्लस वन का, ठीक है। यहाँ भी प्लस वन और प्लस वन का पैटर्न तो बन रहा है। तो आप क्या करोगे, अब आपके पास आई बी यू है, अगर आपने सही से नहीं पढ़ा है, जल्दी जल्दी में पढ़ लिया है कि आई बी यू का क्या कूट होगा, तो आप आई का खोजने जाओगे, जे बी का यहाँ पे मतलब नाइन है तो टेन, मतलब एक एक बढ़ा है तो बी का सी और ओ का क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। लेकिन आपको कोई ऑप्शन नहीं दिखेगा, फिर आप थोड़ा सा परेशान होगे, थोड़ा सा टाइम जाएगा। तो यहाँ पे ये बोला है कि ये किसका कूट है, इसका मतलब कि उसके ऊपर आपको देखना है, तो एक घटा करके देखना है, क्योंकि यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर आएगा, आई के पहले क्या आता है, एच आता है, बी के पहले ए आ जाएगा, और यहाँ पे आ, यहाँ पे आपका क्या है, आई बी के बाद यहाँ पे यू है, राइट, यहाँ पे यू है, तो यहाँ पे आपका यू है, तो यू के पहले क्या आएगा, टी आएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि ये बोल रहा है कि आई बी यू किसका कूट है, तो एच ए टी का। यहाँ पे अब एक एक आप जोड़ोगे तो यही बन जाएगा, ठीक है, यहाँ पे भी एक, यहाँ पे भी एक। तो बस थोड़ा सा अगर आपने क्वेश्चन पढ़ने में मिस्टेक किया तो आपका गलत हो सकता है, मतलब टाइम लग सकता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एच ए टी, ठीक है, ये एच ए टी का कूट है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे आ, थोड़ा सा लंबा है ज़रूर, बट यहाँ पे है कि चार भाई आर एस एम जी अपनी वार्षिक पारिवारिक संपत्ति लड़ाई में, तो यहाँ पे लड़ाई भी हो गई है, एक वृत्ताकार मेज पर बैठे हैं, ठीक है। अब उनके पेशे हैं लेखक, जीव विज्ञानी, रसायनज्ञ और डॉक्टर, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उसी क्रम में हो। जी सभा की कार्यसूची प्रस्तावित करके शुरू करता है और उसके बाद डॉक्टर सही क्या है और क्या गलत है का एक लंबा प्रवचन देता है। आर डॉक्टर के पास और रसायनज्ञ के बगल में बैठा है। एम पूरी सभा में चुप रहता है और रसायनज्ञ बहुत अंत में बोलता है। आर का पेशा क्या है ये हमको बताना है। अब ये आर एस एम जी में आर का क्या पेशा है हमको ये बताना है, क्योंकि इनमें से एक लेखक है, एक जीव विज्ञानी है, एक रसायनज्ञ है, एक डॉक्टर है। तो क्या आपको कुछ जानकारियाँ यहाँ पे मिल रही हैं वो हमको बस देख लेना है। तो जी सभा का कार्यसूची प्रस्तावित करके शुरू करता है, तो ये तो कोई भी कर सकता है, तो जी का अभी तक कोई जानकारी हमको नहीं मिला है। उसके बाद है कि उसके बाद डॉक्टर सही क्या है और गलत क्या है का एक लंबा प्रवचन देता है, तो डॉक्टर का भी अभी हमको कुछ पता नहीं चला है।
आर देखिए कह रहा है डॉक्टर और रसायनज्ञ के बगल में बैठा है, तो आर का ये तो पता है कि ये डॉक्टर नहीं है, ठीक है, ये डॉक्टर नहीं है और रसायनज्ञ नहीं है, ठीक है, केमिस्ट नहीं है यहाँ पे। तो आर का तो हमको एक चीज़ पता चल गया कि ये नहीं है। और कह रहा है कि एम पूरी सभा में चुप रहता है, अगर पूरी सभा में चुप है एम तो इसका मतलब यह है कि एम जो है हमारा, क्योंकि जी तो सभा में कार्यसूची प्रस्तावित करके शुरू करता है, तो ये ये जी ये इसको कोई मतलब रिलेशन नहीं दे रहा है। और उसके बाद यहाँ पे है कि डॉक्टर एक लंबा चौड़ा प्रवचन देता है, तो ये एम तो चुप है, तो ये डॉक्टर ये भी नहीं, ये भी कंफर्म हो गया। उसके बाद और कोई आपको जानकारी मिल रहा है, रसायनज्ञ बहुत अंत में बोलता है, तो एम तो पूरी सभा में चुप है, तो इसका मतलब ये भी केमिस्ट नहीं है, क्योंकि ये लास्ट में तो बोल ही रहा है, ठीक है। तो बस हमको डॉक्टर केमिस्ट कौन नहीं है ये पता चल रहा है, लेकिन ये नहीं पता चल रहा है कि आर जो है वो उसका पेशा क्या है, क्योंकि अभी भी आपके सामने लेखक बचा हुआ है और यहाँ पे आपका जीव विज्ञानी बचा हुआ है। तो आर जो है वो इन दोनों में से कोई भी हो सकता है, या तो लेखक हो सकता है या तो जीव विज्ञानी हो सकता है। तो यहाँ पे जो आंकड़े हैं वो आपके क्या है, अपर्याप्त हैं, इसलिए सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। और ये क्वेश्चन आपको देता है टाइम बर्बाद करने के लिए ही, क्योंकि आपको लगेगा कि ये क्वेश्चन ऐसा पूछा है कि जरूर इसमें से कोई ना कोई जानकारी निकल के आ जाएगी, लेकिन यहाँ पे कोई जानकारी निकल के नहीं आ रही है, आंकड़े अपर्याप्त हैं, इसलिए सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, एक निश्चित कूट में नॉलेज को इतने के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, तो उस कूट में कह रहा है जनरल को कैसे कूटबद्ध किया जाए। तो यहाँ पे देखिए आपको अगेन वही अल्फ़ाबेटिकल चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे के एल एम एन ऐसे है, तो इसको आप लिखिए यहाँ पे, इनका जो अल्फ़ाबेटिकल नंबर है वो पहले लिख लीजिए। तो किंग्स इलेवन पंजाब, मैंने इसको एक तरीके से याद किया था, आ, आपको भी कोई ना कोई तरीके से इसको याद करना है, ठीक है। यहाँ पे चौदह हो गया, उसके बाद यहाँ पे पंद्रह हो गया, डब्लू का तेईस हो गया, एल का एल का बारह हो गया, उसके बाद पाँच हो गया, डी का चार, सेवन और यहाँ पे फाइव, और इसको इस तरीके से लिखा गया है two five six five three five four seven five, ठीक है। तो इस तरीके से लिखा गया है, ये जो ऊपर आपको नॉलेज दिया गया है, ठीक है। अब जनरल को कह रहा है कैसे हम कूटबद्ध करें, तो क्या हमको इसमें कोई रिलेशन दिख रहा है? पहले जनरल को हम लोग लिख सकते हैं। जनरल में आपको क्या दिख रहा है, सेवन फाइव फोर्टीन और यहाँ पे फाइव एटीन, आर का हो गया, ए का वन हो गया, एल का बारह हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऐसा कोई पैटर्न दिख रहा है कि नहीं। ग्यारह के बाद दो हो गया है, इसका मतलब नौ का अंतर है, चौदह में से पाँच, मतलब यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि नौ पाँच चौदह है और यहाँ पंद्रह और छः, ऐसा कोई रिलेशन यहाँ पे नहीं दिख रहा है, मतलब नौ का ही। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे नौ छः पंद्रह हो गया और यहाँ पे पाँच और तेईस में आप देख सकते हो कि नौ का गैप नहीं है, यहाँ पे भले ही नौ का गैप है और यहाँ पे तो कोई गैप ही नहीं है। तो यहाँ पे आ, कुछ वैसा रिलेशन हमको दिख नहीं रहा है। यहाँ पे तो हमको दिखा कि नौ दो ग्यारह हो जाएगा और यहाँ पे आपको दिख रहा है कि नौ पाँच चौदह हो जाएगा और यहाँ पे नौ छः पंद्रह हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे तेईस है सीधा और ये पाँच है तो अट्ठारह का गैप है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि नौ का गैप ज़रूर है, लेकिन यहाँ पे कोई गैप ही नहीं है, तो ऐसा कोई रिलेशन नहीं दिखा। तो अगेन ये एक अच्छा क्वेश्चन था, बट इसमें क्या हमको यूज करना है, हम एक चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक और एक जो है वो दो हो रहा है, चार एक पाँच हो रहा है, पाँच एक छः हो रहा है, दो तीन पाँच हो रहा है, एक और दो तीन हो रहा है, पाँच का पाँच, चार का चार, सात का सात और पाँच का पाँच है। इसका मतलब यहाँ जो डिजिट है उनको जोड़ दिया गया है और नीचे लिख दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे तो एक ही डिजिट है इसलिए इसको नीचे ज्यों का त्यों लिख दिया गया है। तो वैसे ही यहाँ पे सेवन का सेवन, फाइव का फाइव, चार एक पाँच, पाँच आठ एक नौ, एक और दो एक तीन, राइट। तो ये आपका सात पाँच पाँच नौ एक तीन, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सात पाँच पाँच नौ एक तीन यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन I think है। सो यहाँ पे आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया। ये हो सकता है कि आपका थोड़ा सा टाइम ले ले क्योंकि यहाँ पे डिजिट का समय है। तो यहाँ पे आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आपको यहाँ पे ये आता जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे पैटर्न बन सकते हैं, राइट। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। आठवां जो क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उस क्रम का चयन कीजिए जो एक क्रम में निम्नलिखित अनुक्रम को पूरा करता है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन तो काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। इसमें मैंने आपको बताया भी था कि आपको क्या करना है। यहाँ पे इसी स्क्रीन पर ही आपको इसको गिन लेना है पहले। तो A A double dash B dash A A double dash A B है, राइट। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह टोटल है। इसका मतलब तीन तीन या चार चार का पेयर बन सकता है आराम से। तो अब क्या करना है आपको कि ये जो first option, second option, third option, इसमें आपको पुटअप करना होता है इसमें, और देखना होता है कि क्या कोई पैटर्न बन रहा है। तो हम लोग कहाँ पे इसको पुटअप करेंगे, देखिए पहला जो है ए और चार बार बी है, तो ऊपर इसको करिए ए चार बार बी बी बी, जहाँ जहाँ डैश है। अब आप इसको पढ़ना शुरू करिए तो A A A B B B A A B B A B, right. तो क्या कोई पैटर्न बनता दिख रहा है? अभी तक तो कुछ वैसा नहीं दिख रहा है। अगला हम लोग देख लेते हैं ए ए ए बी बी है, मतलब तीन बार ए उसके बाद बी बी है, तो तीन बार ए हम लोग लिख लेते हैं, उसके बाद लास्ट के दो बी लिख लेते हैं। अब ये वाला पढ़िए तो ए ए ए ए बी ए, उसके बाद आपका क्या है ए ए बी बी, उसके बाद ए बी। यहाँ भी आपको कुछ वैसा पैटर्न दिख नहीं रहा है कि जो रिपीट कर रहा हो। उसके बाद यहाँ पे देखिए चार ही केवल बस फिलअप करने के लिए दिए गए हैं, यहाँ भी चार ही दिए गए हैं, जबकि जो टोटल आपका यहाँ पे जो खाली है वो आपका पाँच, ठीक है, पाँच जगह पे आपका डैश है। तो ये तो केवल चार ही लेटर हैं, तो चार लेटर इसको फिल नहीं कर पाएंगे, तो ये तो ऐसे ही गलत हो गया। अब यहाँ पे आपको चूज करना है कि क्या इसमें पैटर्न बन रहा था, क्योंकि आपने अच्छे से पढ़ा नहीं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि A A A B B B, मतलब B B B A A B B A B, ये कुछ पैटर्न ऐसा बन रहा है कि तीन बार ए है, तीन बार बी है, फिर दो बार ए है, दो बार बी है, फिर एक बार ए है, एक बार बी है, मतलब three A three B two A two B one A one B. तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, पहले ही ऑप्शन में आपका करेक्ट था, बट उसको सही कंफर्म करने के लिए हमने सेकंड ऑप्शन को भी ट्राई किया, लेकिन सेकंड ऑप्शन में कोई पैटर्न खा, अच्छा खासा बन नहीं रहा था। ए ए ए, फिर ए बी ए बन रहा था, फिर ए ए बी बन रहा था, फिर बी ए बी, कुछ वैसा पैटर्न बन नहीं रहा था। इस वजह से फर्स्ट ऑप्शन हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, नौवां क्वेश्चन कि इराक बगदाद से संबंधित है, उसी प्रकार ऑस्ट्रिया डैश से संबंधित है। तो देखिए इराक अगर बगदाद से संबंधित हो तो बगदाद जो है वो इराक की राजधानी है, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या हो जाएगी यहाँ पे, वियना। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो एक आपका राजधानी से भी क्वेश्चन हो गया। तो अगला जो क्वेश्चन है हमारा दसवां क्वेश्चन कि यदि एक्स क्यू की मैटरनल आंटी हैं जो जेड का पुत्र है और जेड ई का सन इन लॉ है, तो एक्स ई से कैसे संबंधित है। तो ये तो ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन हो गया, काफ़ी ईजी होता है ये भी, कुछ नहीं करना है यहाँ पे, जैसा आप एक पैटर्न फॉलो करते हो कि यदि एक्स क्यू की मैटरनल आंटी हैं तो एक्स कोई लेडी है, ठीक है। मैटरनल आंटी का मतलब हमेशा मम्मी का रिलेशन, मैटरनल मम्मी का रिलेशन, पैटर्नल पापा का रिलेशन, ठीक है। तो मैटरनल आंटी का मतलब मौसी हो गया, और ये लड़की हैं इसलिए इनको हम सर्किल से डिनोट कर दे रहे हैं। तो क्यू की मैटरनल आंटी हैं, तो एक जनरेशन नीचे आ जाएंगे क्यू पे। अब मौसी हैं तो इसकी कोई मम्मी भी रही होंगी क्यू की, ठीक है, ये मम्मी हो गई, और इनका एक हस्बैंड हम यहाँ पे बस ऐसे ही सपोज कर लेते हैं, जो जेड का पुत्र है, क्योंकि ये जो क्यू है कह रहा है जेड का पुत्र है, तो जेड हमारा यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब कह रहा है कि जेड ई का सन इन लॉ है, तो ई का सन इन लॉ का मतलब दामाद है ई का, तो मतलब कि जो इसकी मम्मी है इनके पापा यहाँ पे कौन हो गए, ई हो गए, ठीक है, ई हो गए। तो ई के ये क्या है, सन इन लॉ है, ये मम्मी भी हो सकती हैं क्योंकि कुछ दिया नहीं है। तो ये जेड क्या हो गया, ई का सन इन लॉ हो गया। अब पूछ रहा है कि एक्स ई से कैसे संबंधित है, ये जो एक्स है वो ई से कैसे संबंधित है। तो आप देख सकते हो कि ये इसकी पुत्री है, ये भी इसकी पुत्री है, डॉटर है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा कि ये पुत्री है, ठीक है, ई की पुत्री है एक्स। पूछ रहा है ना एक्स ई से कैसे संबंधित है, तो ये पुत्री है। तो ये आपका हो गया Reasoning के क्वेश्चंस। तो देखिए जो अब आगे के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे वो आपको करंट अफेयर और general awareness से देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे जो करंट अफेयर के क्वेश्चंस होंगे उन पे हम ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे क्योंकि वो अब हमारे लिए हिस्ट्री बन चुके हैं। बट यहाँ पे जो पहला ही क्वेश्चन आप देखते हो करंट अफेयर से है और ये स्पोर्ट्स से है। 2016 में महिला एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता? ये पहले जो पेपर कराया था इसके पहले उसमें भी पूछा गया था एक ऐसा ही क्वेश्चन। तो जितने भी ये ओपन हैं, जैसे आपको एक फ्रेंच ओपन भी है, ठीक है, फ्रेंच ओपन, और फ्रेंच ओपन के बाद यहाँ पे आपका एक यूएस ओपन है, ठीक है, तो यूएस ओपन हो गया। तो ये जितने भी आपके फ्रेंच ओपन, यूएस ओपन या फिर एशियाई खेल हैं, इनके जो विनर हैं, जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं, उनको उनको आपको याद रखना है करंट अफेयर के लिए, क्योंकि हर बार पूछ रहा है। तो यहाँ पे 2016 की बात करें तो महिला एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस टूर्नामेंट का खिताब उस टाइम पे एंजेलिक कर्बर ने जीता था, तो उस टाइम पे ये हमारा करेक्ट आंसर था। तो इस पर हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं करंट अफेयर पे। सेकंड क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा को मापने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इकाई नहीं है। तो ये general awareness का क्वेश्चन है, देखिए साइंस से। तो अर्ग, कैलोरी, फैथम या फिर जूल, कौन एनर्जी की इकाई यूनिट नहीं है। तो अर्ग देखिए किसी भी वजन को उठाने के लिए कितनी ऊर्जा की रिक्वायरमेंट होती है, तो ये उसको मेजर करता है, तो ये एक एनर्जी का यूनिट है। कैलोरी तो प्री एसआई यूनिट है ही एनर्जी का, और जूल एसआई यूनिट है ही एनर्जी का। तो जो यहाँ पे फैथम है वो हमारा एनर्जी की यूनिट नहीं है, इस वजह से थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन जो हमारा है थर्ड क्वेश्चन कि श्रीलंका पल्क जल डमरू मध्य और डैश द्वारा गठित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल द्वारा भारत से अलग किया जाता है। तो श्रीलंका को किसके द्वारा अलग किया जाता है? पल्क जल डमरू मध्य और इनमें से किस ऑप्शन से? तो मन्नार की खाड़ी द्वारा, मन्नार की खाड़ी द्वारा गठित एक समुद्र संकीर्ण चैनल द्वारा अलग किया जाता है। और यहाँ पे आप कुछ चीज़ें हैं वो आप पढ़ सकते हो अगर आप चाहते हो तो। यहाँ पे मतलब पल्क जो जल डमरू मध्य है वो तमिलनाडु, भारत के तमिलनाडु और श्रीलंका के जाफना के बीच स्थित एक जल डमरू मध्य है, जिनके द्वारा और मन्नार की खाड़ी द्वारा गठित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल द्वारा श्रीलंका को भारत से अलग किया जाता है, ठीक है। तो मन्नार की खाड़ी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है कि एफ ई आर ए का पूर्ण नाम विदेशी मुद्रा में, विदेशी मुद्रा से संबंधित एक शब्द है। तो फेरा, फेरा का पूर्ण नाम यहाँ पे क्या है? तो इसका जो पूरा नाम है यहाँ पे आपको इंग्लिश में मुझे देना चाहिए था। एफ ई आर ए का मतलब होता है यहाँ पे foreign, foreign exchange, foreign exchange regulation, regulation act, ठीक है। तो फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट इसका नाम है, मतलब विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम। तो यहाँ पे जो आपका पहला ही ऑप्शन है वो क्या है आपका करेक्ट है, हिंदी में विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम फेरा का पूर्ण नाम है, जो कि विदेशी मुद्रा से संबंधित एक शब्द है, ठीक है। तो फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट ये आपका फेरा का फुल फॉर्म है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप देख भी सकते हो कि जो विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम है वो यहाँ पे इसका पूरा नाम है, ठीक है। और एक ऐसा अधिनियम है जो सख्त नियमों को लागू करता है, और ये कुछ ऐसे नियम हैं, इनको आप चाहो तो पढ़ सकते हो एक बार। हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि एच एस आर ए एक समूह का पूर्ण रूप क्या है जिसे 1928 में भगत सिंह ने एक सदस्य के रूप में स्थापित किया था। तो एच एस आर ए यहाँ पे आप देख सकते हो जो एच एस आर ए है उसका फुल फॉर्म क्या है, तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, ठीक है। तो पहला ही जो ऑप्शन है ये यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। पहला जो ऑप्शन है यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। एच एस आर ए का फुल फॉर्म है Hindustan socialist republic association, right. अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे देखें, उससे पहले आप यहाँ पे अगेन मैंने इससे रिलेटेड कुछ जानकारियाँ दे रखी हैं, तो आप इसको चाहो तो पढ़ सकते हो। इससे पहले आप देख सकते हो कि इसका नाम हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन था, लेकिन उसके बाद हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन इसका नाम आ, मतलब रखा गया। ये इसकी स्थापना 1928 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, सुखदेव थापर और जतिन दास और अजय घोष ने की थी, ठीक है। और इसके पीछे की काफ़ी सारी कहानियाँ हैं, तो आप उसको एक बार यहाँ पे पढ़ सकते हो। बट यहाँ पे केवल मैं पेपर आपको दिखा रहा हूँ, तो ज़्यादा डीप में नहीं जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि वर्ष 2016 के लिए वीरमणि सामाजिक न्याय पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ था? तो किसे प्राप्त हुआ था? चंद्रबाबू नायडू, अखिलेश यादव, के चंद्रशेखर राव या फिर नीतीश कुमार। तो ये फोर्थ ऑप्शन आपका जो नीतीश कुमार हैं, हाँ जो बिहार के मतलब इस समय पे मुख्यमंत्री हैं, वो उनको मिला था यहाँ पे वीरमणि सामाजिक न्याय पुरस्कार, ठीक है, 2016 के लिए। तो ये आपका उस टाइम का करंट अफेयर था जो आपके लिए हिस्ट्री हो चुका है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा सातवां कि भारतीय संविधान लागू हुआ, तो तो सबको पता होगा कि भारतीय संविधान हमारा लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, और कब ये अपनाया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था और 1950 26 जनवरी को ये लागू हो गया था। अगला जो क्वेश्चन है कि भारत में पहली जनगणना वर्ष डैश में आयोजित की गई थी।
तो कब आयोजित की गई थी? तो आपका ये अठारह में आयोजित की गई थी। भारत में पहली जनगणना वर्ष अठारह में आयोजित की गई थी, राइट। देखिए यहाँ पे भी उससे रिलेटेड कुछ जानकारियाँ हैं कि भारत में पहली जनगणना अठारह में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुई थी। भारत में पहली आधिकारिक जनगणना अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के अधीन की गई थी, ठीक है। तो ऐसे ही इससे रिलेटेड आप काफ़ी सारी जानकारियाँ आप इसको देख सकते हो कि किस एरिया से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। नौवां क्वेश्चन कि किस भारतीय राज्य का अलग संविधान है, तो ये भी अब का ये हिस्ट्री बन चुका है क्योंकि भारत किस भारतीय राज्य का अलग संविधान था, अब ये था हो चुका है क्योंकि जम्मू कश्मीर का था उस टाइम पे, लेकिन जैसे ही जो आपका आर्टिकल 370 हटा आपका, तो क्या हुआ कि अब इसको जो विशेष दर्जा प्राप्त था इस राज्य को वो हट गया, ठीक है। तो अब ये हिस्ट्री बन चुका है, अब इसका एक अलग संविधान है, भारत का ही जो संविधान है उससे फॉलो उसी पे चलता है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा दसवां की परम युवा सेकंड जिसे पुणे में सीडैक द्वारा डिजाइन किया गया है, डैश का एक प्रकार है। तो किसका एक प्रकार है यहाँ पे? परम युवा सेकंड जिसे पुणे में सीडैक द्वारा डिजाइन किया गया है, तो ये सुपर कंप्यूटर का ही एक टाइप है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। तो ये कुछ रहे आपके general awareness और करंट अफेयर के क्वेश्चन, आप देख सकते हो कि किस किस एरिया से क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, राइट। तो चलिए ठीक है, फिर अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, tata, bye bye.